हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या करने वाले हैं आज सर अपन? आज अपन General Clause Act का फटाफट रिवीजन करेंगे। ये आपके एग्जाम में कितने मार्क्स का आता है, कितने मार्क्स का आता है ये आपके एग्जाम में? This comes in your exam for approximately 7 marks. तो 7 मार्क का रिवीजन करेंगे। बहुत ही आसान चैप्टर है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। फटाफट फटाफट रिवीजन करेंगे, मैक्सिमम 1 घंटा, बहुत ज्यादा तो भी 1 घंटा लगेगा, उससे ज्यादा नहीं लगेगा। क्या तुम लोग हो तैयार? जो लोग सारे लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं, चलो मारो लाइक, मारो मारो। अरे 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 ऐसे कैसे, हाँ कम ऑन, चलो फटाफट फटाफट फटाफट। ओके, हर्ष कहते हैं सर आप खड़े होकर के पढ़ाया करो और भी ज्यादा कूल लगते हो। ठीक है, वेरी गुड, ओके चलो done, thank you for the motivation. Okay guys, चलो we will kick start the General Clause Act. What is this chapter all about sir? General Clause Act जो है, हमारे इतने सारे दुनिया में जो एक्ट्स हैं, हमारे इंडिया में जो इतने सारे एक्ट्स हैं, उन लोगों, उन एक्ट्स को सपोर्ट करने के लिए एक एक्ट बनाया गया है जिसको हम कहते हैं General Clause Act. इसमें दो तरह की चीजें दी हुई होती है, पहला डेफिनेशंस और दूसरा इंटरप्रिटेशन के रूल्स। पहला डेफिनेशन और दूसरा इंटरप्रिटेशन के रूल्स। अगर दुनिया में कहीं कोई एक्ट है और उसमें कोई डेफिनेशन, कोई वर्ड यूज किया गया है, तो उसका डेफिनेशन सबसे पहले आपको कहां मिलेगा? उसी एक्ट में मिलेगा। कहां मिलेगा? उसी एक्ट में मिलेगा। पर अगर उस एक्ट में आपको नहीं मिल रहा है तो कहां मिलेगा? उस एक्ट ने किसी एक्ट का रेफरेंस दे रखा होगा। जैसे आपका कंपनीज एक्ट जो है वो रेफरेंस देता है सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट का, सेबी एक्ट का, डिपॉजिटरी एक्ट का, कि अगर कंपनीज एक्ट में कोई वर्ड यूज किया है जिसका डेफिनेशन हमने नहीं बताया तो आप वहां चले जाना। अब तुम वहां गए, तुमको वहां भी नहीं मिला तो क्या करोगे? तो तुम मुंह उठा करके General Clause Act के डेफिनेशंस में आ जाना। यहां पे बहुत सारे डेफिनेशंस दिए हुए हैं, पहला। दूसरा, अगर आपको इंटरप्रिटेशन में कोई इश्यूज आ रहे हैं तो इंटरप्रिटेशन के लिए भी ये एक्ट है। इस एक्ट का ऑब्जेक्ट क्या है sir? What is the object of this act? ये देखो यहां लिखा हुआ है, क्या ऑब्जेक्ट है सर एक्ट का? There are 4 objects of this act. सबसे पहला, to shorten the language. To shorten the language, हम जो सेंट्रल एक्ट से इतना बड़ा बड़ा लिखते हैं उसमें से कॉमन चीजें उठा करके एक एक्ट में डाल देंगे ना, तो ओवरऑल, ओवरऑल एक्ट शॉर्टन हो जाएगा। दूसरा, फॉर यूनिफॉर्मिटी ऑफ एक्सप्रेशन, हर जगह एक ही चीज एक्सप्रेस, एक्सप्रेशन जो यूज हो रहे हैं उनका एक ही मतलब होना चाहिए, इसलिए third, to state explicitly certain convenient rules, certain convenient rules. Fourth, to guard against slips और ओवरसाइट। सर क्या मतलब है गार्ड अगेंस्ट स्लिप्स और ओवरसाइट? मतलब क्या, कोई एक्ट में कोई कॉमन चीजें होती है जो अगर आप एक्ट में लिखना भूल जाओ तो प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो हमने यहां लिख दिया है, तो वहां लिखो या नहीं लिखो कोई प्रॉब्लम नहीं है, you will be guarded against slips और ओवरसाइट। तो ये चार ऑब्जेक्ट है सर। सबसे पहला क्या, लैंग्वेज छोटा करना, दूसरा यूनिफॉर्मिटी लाना, तीसरा कन्वीनियंट रूल्स लिखना, fourth guard against slips and oversight. ये चार ऑब्जेक्ट्स किसके हैं बेटा, किसके ऑब्जेक्ट्स हैं ये? ये आपके General Clause Act के ऑब्जेक्ट्स हैं। अब सर ये एप्लीकेबल किसको होता है General Clause Act? छोड़ दो, वर्ड्स छोड़ दो, एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा कि General Clause Act किसको एप्लीकेबल है। ओ इंस्टीट्यूट सुन मत लेना, मेरी बात पता चला मेरी बात सुनो और एग्जाम में डाल दिया। अरे सुनो, तुम सुनो, मोस्टली नहीं आएगा, ठीक है, आ भी सकता है, भगवान भरोसे। अब मेरी बात सुनो, Applicability क्या है? General Clause Act में इन्होंने कोई टेरिटोरियल एक्सटेंट नहीं लिखा, इन्होंने ये नहीं लिखा कि इंडिया में होगा, इंडिया के बाहर होगा, जम्मू कश्मीर में होगा, नहीं होगा। इन्होंने बस बोला हम तो भैया एक्ट्स को अप्लाई करते हैं, सेंट्रल एक्ट जो होते हैं उनको हम अप्लाई करते हैं, तो सेंट्रल एक्ट जहां जहां पे भी एप्लीकेबल है वहां पे मैं अप्लाई हो जाऊंगा। मतलब क्या, अगर General Clause Act Companies Act को एप्लीकेबल है, कंपनीज एक्ट इंडिया को एप्लीकेबल है, तो General Clause Act जो है वो इंडिया को एप्लीकेबल हो जाएगा। क्या आपको समझ आई बात? क्या आपको बात समझ आई? जी हाँ, आपको बात समझ आ गई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सर, कुछ बेसिक रूल्स हमने पढ़े थे। प्रियम्बल क्या होता है? प्रियम्बल मतलब सर एक्ट के शुरू शुरू में हमने बोला describe yourself in one line. हमने एक्ट को खड़े होकर बोला describe yourself in one line. तो कभी-कभी वो एक लाइन में बता देता है, कभी-कभी उसका मन नहीं मानता है तो पांच छह लाइन में बताता है, पर प्रियम्बल जो होता है वो पूरे एक्ट का ब्रॉडर इंटेंशन बताता है। तो सुनो सुनो, अगर आप एक्ट पढ़ रहे हो और कहीं पे आपको कोई चीज में क्लैरिटी नहीं आ रही है, कोई एक्ट में कोई प्रोविजन पढ़ रहे हो और उस प्रोविजन में आपको क्लैरिटी नहीं आ रही है, तो जब ऐसी चीज होती है जहां पे आपको क्लैरिटी नहीं आती है तो आप प्रियम्बल पढ़ के समझने की कोशिश करते हो कि यार कहना क्या चाहते हो। तो ये प्रियम्बल जो है ये आपको क्या बताता है, ये आपको एक ब्रॉडर ओवरव्यू बताता है कि का-, जब हम एक्ट बना रहे थे तो हमारा इंटेंशन क्या था। उसके बाद सर हमने Definitions के बारे में कुछ चीजें पढ़ी। मैंने Definitions के बारे में आपको क्या बताया, Definitions दो तरीके के हो सकते हैं, exhaustive, inclusive. Exhaustive, inclusive. Exhaustive मतलब द, अगर आप अपने डेफिनेशन में मींस वर्ड का यूज कर रहे हो, अगर आप अपने डेफिनेशन में मींस वर्ड का यूज कर रहे हो, जैसे कंपनीज मतलब क्या, कंपनीज एक्ट में लिखा है कंपनी सेक्शन 2 क्लॉज, अरे बोलो बोलो कुछ तो बोलो, मुंह तो खोलो, सेक्शन 2 क्लॉज 20, कंपनी, कंपनी मतलब क्या, कंपनी मतलब means any company incorporated in this, in, in this act और एनी अदर प्रीवियस एक्ट। तो कंपनी मींस मतलब हमने बता दिया इतना ही मतलब है। पर अगर दूसरा डेफिनेशन होता है इंक्लूसिव, इंक्लूसिव मतलब क्या, जैसे कि बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन 2 क्लॉज 11 जो कहते हैं body corporate includes a company incorporated outside India. तो इंक्लूसिव डेफिनेशन में और, और भी चीजें आ सकती है, पर एग्जॉस्टिव डेफिनेशन में कुछ एक ही चीज आ सकती है, उतनी ही चीजें आ सकती है, उसके अलावा कुछ नहीं आ सकता। अब इन दोनों का एक मिक्सचर भी बना सर, कौन सा, जैसे कि शेयर्स का डेफिनेशन, शेयर्स के डेफिनेशन में लिखा है shares means share in the share capital of the company, shares means share in the share capital of the company and include stocks. तो इसमें मींस वर्ड भी आ रहा है, इंक्लूड वर्ड भी आ रहा है, मतलब मिला करके एक वर्ड बन रहा है। अरे सर क्या इसका पीएचडी करना है क्या अपने को? नहीं, बस लिखा है अपन ने पढ़ लिया। कहां लिखा है सर? आपके नोट्स में तो नहीं लिखा है, मॉड्यूल में लिखा है। सर तो यहां क्यों नहीं लिखे, क्या मतलब है, क्या करोगे, व्हाट विल यू डू? पर एग्जाम में सर आपको यह पता होना चाहिए डेफिनेशन जो होते हैं दो टाइप के होते हैं। उसके बाद हमने कहा डेफिनेशन सर कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आपको मैं रिवाइज करवा लेता हूं, और इतने ही एग्जाम में आने हैं, इससे ज्यादा आने के चांसेस बहुत कम है। एक्ट क्या है? Act, what is an act? Act मतलब कोई भी हरकत, यहां पे एक्ट का मतलब, यहां पे एक्ट का मतलब law वाला एक्ट नहीं है, ये एक्ट का मतलब है हरकत, ठीक है। एफिडेविट, एफिडेविट क्या होता है सर? एफिडेविट का डेफिनेशन आपको याद करना है। सबसे पहली चीज आपको पता होना चाहिए, एफिडेविट, ओथ और स्वेयरिंग, एफिडेविट, ओथ और स्वेयरिंग, ये तीनों का डेफिनेशन सेम है। क्या कहा मैंने? एफिडेविट, ओथ और स्वेयरिंग तीनों का डेफिनेशन सेम है। मतलब क्या? It includes affirming and declaration but does not instead of swearing. It includes affirmation and declaration instead of swearing. क्या लिखा है दोस्तों, देखो ना, देखो ना क्या लिखा है। Affidavit shall include affirmation and declaration by any person who is allowed by law, but it does not include swearing. मतलब क्या सर? कसम खा रहा हूं मम्मी कसम, ये सब नहीं चलेगा बेटा, तुमको अफर्म करना पड़ेगा, डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। अगर तुम law में एफिडेविट की बात कर रहे हो, गॉड प्रॉमिस नहीं चलेगा, ठीक है। तुम अफर्मेशन दो या डिक्लेरेशन दो, तो अफर्मेशन, एफिडेविट का, ओथ का और स्वेयर का, तीनों का मतलब जो है law के हिसाब से इन्होंने सेम रखा है। क्या तुमको समझ आया? बोलो हाँ। अरे बोलो हाँ, इतने शांत क्यों तुम? जोर से बोलो हाँ। अरे जोर से बोलो हाँ। ओके सर, सेंट्रल गवर्नमेंट का डेफिनेशन पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है? कमेंसमेंट मतलब क्या सर? कमेंसमेंट मतलब क्या? वो दिन जब से कोई एक्ट या रूल जो है वो ऑपरेशन में आता है या फोर्स में आता है। The day, the day on which any act और force comes into force, comes into force मतलब जब वो एप्लीकेबल होना शुरू होता है तो उसको कहते हैं कमेंस हो गया है। कमेंस मतलब क्या sir? Comes to have legal effect and legal force and effect. पर सर यहां पे एक स्टेट ऑफ ओडिशा वर्सेस चंद्रशेखर सिंह भाई बॉय का एक केस था सर, उन्होंने क्या बोला सुनो, अरे सुनो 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 सर, आपने अगर एक एक्ट बना दिया, ठीक है, और किसी को अथॉरिटी दे दिया कि तू ये एक्ट को एनैक्ट करवा देना, मतलब क्या, आपने एक एक्ट बना दिया, एक्ट बना दिया मतलब क्या, प्रेसिडेंट का साइन हो गया उस पर। अब उसके बाद आपने सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दिया कि सेंट्रल गवर्नमेंट तू ना नोटिफाई कर देना, तू ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई कर देना, जब तू ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई करेगा तब ये एक्ट जो है कमेंस हो जाएगा। अब sir just because the act has been constitutionally approved but it is not yet in operation, it doesn't make it valid. अभी आप उसको कमेंस नहीं बोल सकते, क्यों? क्योंकि एक्ट बन गया है, चलो प्रेसिडेंट ने अप्रूवल दे दिया, वेरी गुड, पर आप उसको फिर भी आप उसको कमेंस नहीं बोल सकते क्योंकि उसको अभी तक ऑपरेशन में नहीं लाया गया है। ऐसे बहुत सारे एक्ट्स होते हैं सर, बहुत सारे एक्ट्स होते हैं जो बन करके तैयार हैं लेकिन उनको कमेंसमेंट में अभी तक नहीं लाया गया है या इन द प्रोसेस है। तो यहां पे ये केस law में यही डिसाइड हुआ था कि तुम उसको ये नहीं बोल सकते कि कॉन्स्टिट्यूशनली अप्रूव हो गया है ना तो एक्ट कमेंस हो गया। नहीं भैया, it is not yet in operation. क्या आपको समझ आई सर बात? Did you understand? Next definition document very important, you have to by heart four things when it comes to documents. सबसे पहला चार वर्ड आपको याद करना है सर। मैटर, मैटर आपने किसी सब्सटेंस पे लिखा, क्यों लिखा? आपका इंटेंशन था कुछ, क्या इंटेंशन था आपका? रिकॉर्ड करने का। मैटर सब्सटेंस matter, substance, intention, record. ये चार वर्ड याद करो, डॉक्यूमेंट का डेफिनेशन याद हो जाएगा। Any matter, what is a document? Any matter which is written, any matter which is written whether expressed और डिस्क्राइब्ड अपॉन एनी सब्सटेंस। कहां लिखा आपने? किसी सब्सटेंस में लिखा। कैसे लिखा सब्सटेंस में? बाय यूज ऑफ लेटर्स और figures, by use of letters और figures. Why did you do? Which is intended to be used, which is intended to be used for recording such matter is a document. मतलब क्या सर, अगर आपने कोई भी चीज लिखी या डिस्क्राइब की, क्यों? क्योंकि आप उसको रिकॉर्ड करके रखना चाहते हो फ्यूचर के लिए, तो उसको हम क्या कहते हैं? डॉक्यूमेंट कहते हैं। सर ये आपके डॉक्यूमेंट का डेफिनेशन है, प्लीज याद कर लो मेरे साथ। Any matter which is written with an intent, eh, any matter which is written upon any substance, upon any substance, either by use of letter or figure, which is intended to be used for recording the matters therein, is a document. Sir इसमें एग्जाम्पल में अगर आप देखोगे तो books, files, painting, even computer files are all documents. However, it does not include Indian currency note. Indian currency note जो है इसमें नहीं आता है। ओके सर, अच्छा एक बात तो मैंने बताई नहीं आप लोगों को, ये नोट्स कहां से मिलेंगे? आप लोगों को ये नोट्स कहां से मिलेंगे? आपको नीचे टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां पे आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, वहां पे आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, समरी नोट्स मिल जाएगा। अब मेरी बात सुनो, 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 सुनो sir, enactment, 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 enactment मतलब क्या होता है सर? कोई भी एक्ट को एनैक्टमेंट कहते हैं। कोई भी एक्ट या रेगुलेशन को shall include a regulation and it will include an act. मतलब सर कोई भी एक्ट हो, कोई भी रेगुलेशन हो, उसको हम एनैक्टमेंट कहते हैं। फाइनेंशियल ईयर का डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है सर। फाइनेंशियल ईयर क्या है? मैं आप लोगों को जो चीजें इंपॉर्टेंट मार्क करा रहा हूं दोस्तों, प्लीज उसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, उसमें थोड़ा ज्यादा फोकस देना एग्जाम के पहले, जैसे कि डॉक्यूमेंट का डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। अब से इंपॉर्टेंट चीजें और शुरू होगी। फाइनेंशियल ईयर, फाइनेंशियल ईयर क्या होता है sir? Financial year means a year commencing from the first day of April. First day of April, वाह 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 वाह, कंपनीज एक्ट पढ़ने के बाद यही तो जानने की हमको जरूरत थी। फाइनेंशियल ईयर मतलब क्या? A financial year means a year commencing from the first day of the April. तो ईयर मतलब क्या होता है सर? ईयर मतलब क्या? ईयर को आप ब्रिटिश, ब्रिटिश कैलेंडर के हिसाब से रेकन करोगे, ब्रिटिश कैलेंडर के हिसाब से रेकन करोगे, मतलब फर्स्ट जनवरी से शुरू होगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को खत्म होगा। तो ब्रिटिश कैलेंडर के हिसाब से ईयर मतलब क्या? जनवरी टू दिसंबर। और फाइनेंशियल ईयर मतलब क्या? फाइनेंशियल ईयर मतलब एक ईयर जो फर्स्ट डे ऑफ अप्रैल से शुरू होता है। अब सर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है आपका गुड फेथ। गुड फेथ का डेफिनेशन हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर याद करो मेरे साथ डेफिनेशन क्या है गुड फेथ का, याद करो मेरे साथ डेफिनेशन क्या है गुड फेथ का। गुड फेथ क्या होता है सर? General Clause Act के हिसाब से अगर बोलूं तो गुड फेथ मतलब anything which you have done honestly, whether it is done negligently और नॉट, डजंट मैटर। अगर आपने ऑनेस्टली कोई काम किया है ना तो वो कह रहा है गुड फेथ है भाई। अगर आपने ऑनेस्टली कोई काम किया है तो वो कह रहा है गुड फेथ है। वाह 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 वाह, तुमने नेग्लिजेंट होकर के काम किया लेकिन ऑनेस्टली काम किया तो गुड फेथ है, वाह। अगर तुमने कार खरीदने गए, ठीक है, तुम क्रेटा कार खरीदने गए और कार खरीदते वक्त तुमने देखा कि कार का जो मालिक है उसके पास गन है, उसके पास गन है, तो तुमको शक हुआ कुछ तो गड़बड़ है दया, तो तुमको थोड़ा तो पूछना चाहिए ना, गुंडा है, चोरी करके लाया है, कार किसका है, तुमको सही पेपर्स नहीं दे रहे, और तुमने बोला अरे मेरे को तो पता ही नहीं था, मैंने तो पैसे दिए पूरे, मैंने कार खरीद लिया, नेग्लिजेंट था तो क्या हुआ, गुड फेथ में तो काम किया। तो General Clause Act कहते हैं हाँ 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 चोमू चलेगा, आजा आजा चलेगा, कोई बात नहीं। पर ये General Clause Act कहता है। पर अगर आप सिविल law देखोगे, सिविल law मतलब क्या, जैसे कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर हो गया, तो सिविल law अगर देखोगे वहां पे जो, वहां पे जो गुड फेथ का डेफिनेशन है ना, मेरी बात सुनना, वहां पे जो गुड फेथ का डेफिनेशन है ना, मेरी बात सुनो सुनो सुनो, वहां पे जो गुड फेथ का डेफिनेशन है वहां पे नेग्लिजेंट होगे तो नहीं चलेगा। ऑनेस्टी तो अच्छी बात है ही, पर आपको साथ में डिलिजेंट भी होना पड़ेगा। अगर आप नेग्लिजेंटली कोई हरकत कर रहे हो तो उसको कभी भी गुड फेथ में नहीं कहा जा सकता। It can never be said that you have done an act in good faith. तो सर सुनो, कभी भी जब आप law में गुड फेथ का डेफिनेशन खोजते हो ना, तो यूजुअली आप सिविल law में जाते हो। कहां जाते हो? यूजुअली आप सिविल law में जाते हो, General Clause Act में नहीं आते हो। पर General Clause Act में कौन आता है सर गुड फेथ का डेफिनेशन ढूंढने? अपना आईसीएआई, अपना आईसीएआई आता है, बोलता है इधर आ इधर आ, नेग्लिजेंटली काम किया पर ऑनेस्टली काम किया, गुड फेथ है क्या? तो आप बोलोगे नहीं नहीं, अरे नेग्लिजेंटली काम किया तो कैसे गुड फेथ हो गया? नहीं भैया, यहां पे नेग्लिजेंटली भी काम किया ना तो गुड फेथ हो जाता है General Clause Act में। तो सर ये सारे पॉइंटर्स मेरे साथ प्लीज एक बार याद कर लो, बहुत आसान है और बहुत इंपॉर्टेंट है। कम से कम पांच से सात बार ये क्वेश्चन आ चुका है गुड फेथ का। करें याद? हाँ सर, क्या है सबसे पहले गुड फेथ का डेफिनेशन, ये पढ़ो। A thing shall be deemed to be in good faith where it is in fact done honestly whether it is done negligently और नॉट. ठीक है, ये डेफिनेशन हो गया। अब सर एक, एक चीज गुड फेथ में किया है कि नहीं किया है, that is a question of fact. It is a question of fact and depends on circumstance to circumstance. Circumstance बदलेगा, आंसर बदलेगा। It is a question of fact, case to case basis. अब सर सुनो, गुड फेथ का डेफिनेशन अलग अलग एक्ट में अलग अलग डिफाइन किया गया है। The definition of good faith does not apply to that enactment which contain special definition. मतलब अगर कोई एक्ट है, कंपनीज एक्ट है, अगर उसने गुड फेथ का खुद का डेफिनेशन लिख के रखा है तो उसको ऑब्वियसली एक्ट का डेफिनेशन एप्लीकेबल नहीं होगा। पता है रे बाबा, इतना तो पता है अपने को। उसके बाद the definition may be allowed, uh, applied only if nothing repugnant in subject और कॉन्टेक्स्ट। छोड़ दो। अब सर सबसे इंपॉर्टेंट केस law आया, माउंग आउंग पू वर्सेस माउंग सी माउंग। बोलो एक बार, बोलो जुबा केसरी, अपने मुंह से बोलो एक बार, माउंग आउंग पू वर्सेस माउंग सी माउंग। सर केस law याद करना है कि देखो मैं इस पूरे चैप्टर में आपको सिर्फ दो केस law याद करवाऊंगा, उसके बाद उसके अलावा कुछ भी नहीं याद करवाऊंगा। लिखा है मैंने पर याद दो ही करवाऊंगा, दो ही याद करता खुद, दो ही याद करवाऊंगा आपको। माउंग आउंग पू वर्सेस माउंग मी, माउंग सी माउंग। क्या है सर ये केस law? ये केस law सिंपल ये बोलता है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तुमने पढ़ा था, उधर गुड फेथ वर्ड इतनी बार यूज हुआ था, तो वो गुड फेथ का डेफिनेशन किधर है? उधर तो नहीं है। तो तुम किधर जाकर के डेफिनेशन देखोगे? उसके लिए तुम General Clause Act में नहीं आओगे बाबा, तुम जाओगे सिविल law के हिसाब से। सिविल law में जो गुड फेथ का डेफिनेशन है, ये सेकंड लाइन पढ़ो, the definition of good faith as is generally understood in the civil law and which may be taken as a practical guide in understanding the expression in ICA. मतलब जो सिविल law में जो डेफिनेशन है उसको तुम अपना प्रैक्टिकल गाइड समझो, उसको तुम समझो मेन डेफिनेशन है और उसको तुम यूज करोगे अपने, उसको तुम यूज करोगे अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो सर अगर आपने विदाउट ड्यू केयर और अटेंशन अगर कोई काम किया है ना, मतलब अपना ऑर्डिनरी प्रूडेंस, अपना नॉर्मल दिमाग के अलावा कोई काम किया है ना, तो उसको गुड फेथ में मान ही नहीं सकते। अगर एक किसी, किसी बंदे ने किसी बंदे ने ऑनेस्टली परचेज किया लेकिन केयरलेसली परचेज किया तो उसको गुड टाइटल नहीं मिलेगा क्योंकि उसने गुड फेथ में खरीदा ही नहीं है। आपने सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पढ़ा है बचपन में कभी? तो बचपन का प्यार मेरा। Sir sales of goods act good title, अगर आप गुड फेथ में खरीद रहे हो पर आप अगर केयरलेसली खरीद रहे हो तो आपको गुड टाइटल नहीं मिलेगा बेटा। क्यों? क्यों? Why? Because for good faith you usually use the definition of civil law as a practical guide. और वो सिविल law में जो डेफिनेशन है वो कहता है कि अगर एक पर्सन विदाउट ड्यू केयर या अटेंशन के, बिना ड्यू केयर या अटेंशन के, या अगर वो ऑर्डिनरी प्रूडेंस लगाए बिना अगर वो खरीद लेता है किसी गुड्स को, तो उसको गुड फेथ में कहा ही नहीं जा सकता। सर डिड यू अंडरस्टैंड और डिड यू नॉट अंडरस्टैंड? बोलो, डिड यू अंडरस्टैंड और डिड यू नॉट अंडरस्टैंड? हाँ सर, इतना तो अपन ने क्लास में भी मेहनत नहीं की थी। ओके चलो आगे बढ़ते हैं सर। सर गवर्नमेंट के डेफिनेशन में, गवर्नमेंट के डेफिनेशन में दो तरह के गवर्नमेंट आते हैं, central government, state government. Government के डेफिनेशन में दो तरह के गवर्नमेंट आते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट। और, और, और इमूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी का डेफिनेशन अगेन इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है सर, इसको सुपर इंपॉर्टेंट मार्क करो। चार चीजें आती है इसमें, चार चीजें इमूवेबल प्रॉपर्टी के डेफिनेशन में आती है। सबसे पहला लैंड, दूसरा benefits, benefits are to arise out of land, तीसरा पर attachments, things attached to the earth, and fourth permanently fastened to anything attached to the earth. चार चीजें हैं सर, जमीन, जमीन से कोई बेनिफिट होने वाला है वो, अर्थ में कोई पर चीजें अटैच्ड है वो, और वो जो अर्थ में चीजें अटैच्ड है उसके साथ आपने परमानेंटली कुछ फास्टन किया है वो, ये चारों चीजें इमूवेबल प्रॉपर्टी के डेफिनेशन में आती है सर। इमूवेबल प्रॉपर्टी के डेफिनेशन में चार चीज आती है, land, benefits, attachment, permanent fastening. Land, benefit, attachment, permanent fastening मैंने कैसे याद करवाया था? लैंड, धरती हमारी मां है तो मां, और उसके अलावा B A P, benefits, attachment, personal, permanently fastening, बाप। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी में कौन आते हैं? मां बाप आते हैं, ठीक है। वाह वाह सर, वाह वाह, इससे अच्छा तो नॉर्मल याद कर लेते, तो याद कर लो ना नॉर्मल, मना किया क्या मैंने? तुम ही लोग सर इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग, ये लो इंटरेस्टिंग, सुनो मेरी बात, आगे बढ़ते हैं। सुनो सर, इमूवेबल प्रॉपर्टी का डेफिनेशन लॉजिकली तो समझ आ गया, वेरी गुड, पर अभी लॉजिकल की, लॉजिक की ऐसी तैसी करते हैं। कुछ केस लॉज हुए थे जहां पे कुछ डिसीजंस हुए थे। क्या ट्री, ट्री जो जमीन में ट्री होता है, क्या वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है? हाँ सर, काट के ले जाएंगे ना उसको तो, तो मूवेबल हो गया। नहीं नहीं नहीं, वो इमूवेबल है because, because it is something which is attached to the earth, वो धरती के सॉइल से जुड़ा हुआ है। तो ऑन द सेम कॉन्टेक्स्ट, ये कहां पे डिसाइड हुआ था सर? वैसे ये डिसाइड हुआ था Shantabai versus state of Bombay.
बॉम्बे के लोग देखो पेड़ की बातें कर रहे हैं, Shantabai versus state of Bombay का केस लॉ है। इसमें मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, इस केस लॉ के वजह से कंक्लूजन क्या आया, कोई भी और चीज जैसे कि आपका टिम्बर हो गया, तेंदू लीव्स हो गया, स्टैंडिंग क्रॉप्स हो गया, ग्रास हो गया, कोई भी चीज, right to build on any land और right to occupy any land, ये सारी चीजें जो है ना, ये सारी चीजें जो है ये इमूवेबल प्रॉपर्टी हो जाती है। क्या कहा मैंने, ये सारी चीजें जो है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी हो जाती है। पर सर सुनो, अगर एक पॉइंट ए है और पॉइंट बी है, ए से बी जाने का आपने एक्सेस रोड बनाया तो वो एक्सेस रोड भी इमूवेबल प्रॉपर्टी हो जाता है, पर उसी रोड के बाजू में तुमने नाली बनाया, उसी रोड के बाजू में तुमने ड्रेन बनाया तो वो ड्रेन इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं होता। क्यों? क्यों? लॉ की लीला लॉ ही जाने। सर नाली में पानी बहता है ना, तो इमूवेबल कैसे हो गया? सर तो उस हिसाब से मेरे को एक बात बताओ, उस हिसाब से मेरे को एक बात बताओ, मछली जो होती है, मछली जो होती है, क्या वो मूवेबल प्रॉपर्टी होती है कि इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है? सर मछली, the right, the right to catch and sell a fish is a immovable property. मैंने क्या बोला? Immovable property. Sir Anand Behera, Anand Behera versus state of Odisha का केस है, Anand Behera versus state of Odisha का केस है, आपके मॉड्यूल में, मेरे नोट्स में भी है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कहाँ गया, शुरू वाले पेज में मैंने यहाँ पे काट दिया, इसको आगे डालना है मेरे को। सर आपके नोट्स में यहीं पे नीचे आपको मिलेगा, आप जो नीचे अभी पीडीएफ डाउनलोड करोगे ना, वहाँ पे आपको सही जगह पे मिलेगा। वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अगर आप Anand Behera versus state of Odisha का केस देखेंगे, उसमें ये डिसाइड हुआ था कि फिश जो होता है उसको पकड़ने का जो, उसको जो प-, फिश को कैच करने का जो राइट है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है। क्यों? क्योंकि धरती फिक्स्ड है, धरती में जो पानी है वो फिक्स्ड है, तो पानी के अंदर जो मछली है वो इमूवेबल हो गई। वाह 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 वाह, my whole life was a lie. सुनो सर, इंश्योरेंस पॉलिसीज आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया था, अगर आप कोई मशीन, सबसे पहले ये बताओ, कोई मशीन अगर आपने धरती से जोड़ दी है तो क्या वो मशीन इमूवेबल है? हाँ सर, अगर आपने मशीन फिक्स कर दी है तो वो इमूवेबल है। अब उसी मशीन का आपने इंश्योरेंस लिया, उसी मशीन का आपने इंश्योरेंस लिया, तो जो इंश्योरेंस पॉलिसी के पेपर्स है क्या वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है? अरे भाई वो तो डॉक्यूमेंट है ना, वो किधर से इमूवेबल प्रॉपर्टी है? तो सर इंश्योरेंस पॉलिसीज जो है उसको आप इमूवेबल प्रॉपर्टी मत बोलना। अब सर इंप्रिजनमेंट मतलब क्या होता है? सुनो, लॉ में इंप्रिजनमेंट दो तरह का है, पहला इंप्रिजनमेंट है रिगरस, दूसरा है, दूसरा है कैजुअल। पहला है रिगरस, दूसरा है सिंपल। रिगरस मतलब क्या? काला पानी की सजा, और दूसरा सिंपल मतलब क्या? सिंपल इंप्रिजनमेंट सर कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब सर बेसिकली रिगरस में मैं आपको बताऊँ ज्यादा काम करवाते हैं आपके, आपसे जेल के अंदर। मूवेबल प्रॉपर्टी, मूवेबल प्रॉपर्टी मतलब anything other than immovable is movable property. ये थे सर आपके Definitions इमूवेबल प्रॉपर्टी का, गुड फेथ का, डॉक्यूमेंट का, एफिडेविट का, कमेंसमेंट का, ये सारे फाइनेंशियल ईयर का, ये सारे डेफिनेशन आपके एग्जाम में आए हुए हैं बार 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 बार, और भी आने के चांसेस हैं गुड फेथ तो खास करके। चलो सर आगे बढ़ते हैं।
अब से सर छोटी छोटी बातें फटाफट करूंगा, जो इंपॉर्टेंट बातें वो करूंगा, सारी बातें नहीं करूंगा, मेरी बात सुनना ध्यान से। Sir section 5 coming of operation of enactment, मेरे को एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, एनैक्टमेंट सर अगर कोई एक्ट आ रहा है तो वो कमेंस कब हो रहा है, कब से ऑपरेशन में आ रहा है? अगर एक्ट में कोई डेट स्पेसिफाइड है तो जिस दिन वो डेट है उस दिन से वो कमेंसमेंट में आ रहा है। If there is a date, if there is a particular date specified, तो जो वो डेट है उस दिन से आ रहा है। But if there is no particular date specified, अगर पर्टिकुलर डेट स्पेसिफाइड नहीं है तो in that case it will come into operation from the date of assent of president. जिस दिन प्रेसिडेंट ने एसेंट दिया उस दिन से वो ऑपरेशन में आ जाता है। पर सर कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा है ना, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, 26 जनवरी को जो कॉन्स्टिट्यूशन आया था, वो कॉन्स्टिट्यूशन के पहले, पहले एक्ट को एसेंट कौन देता था? गवर्नर जनरल देता था। उस समय प्रिंस-, उस समय प्रेसिडेंट नहीं हुआ करते, उस समय गवर्नर जनरल दिया करते थे। तो गवर्नर जनरल का जिस दिन एसेंट मिला या प्रेसिडेंट का जिस दिन एसेंट मिला उस दिन से एक्ट को कमेंस माना जाएगा, अगर कोई डेट स्पेसिफाइड नहीं है तो। करेक्ट। तो सर जैसे अगर आप एक एग्जांपल देखोगे, ये एक सेबी आईसीडीआर का रेगुलेशन है, ठीक है, जो सेबी ने अपने नोटिफिकेशन में 14 अगस्त को डाला था कि 14 अगस्त को लिखा था कि भैया ये ना 1 जनवरी से एप्लीकेबल होगा। तो ये कब से एप्लीकेबल होगा? तो ये 1 जनवरी से एप्लीकेबल होगा क्योंकि तुमने एक डेट स्पेसिफाई कर दिया है। क्या आपको समझ आया सर? हाँ सर समझ आया। अब कुछ एडिशनल पॉइंट्स बता देता हूं। मान लो सर एक एक्ट पास हुआ, कंपनीज एक्ट, और कंपनीज एक्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दिया कि सीजी तेरे को जब इसको नोटिफाई करना है, तेरे को जब कमेंस करना है तू कर ले, तू बस इसको ऑफिशियल गैजेट में डाल देना, ठीक है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको ऑफिशियल गैजेट में नहीं डाल रहे। किसने पावर दिया था सर सेंट्रल गवर्नमेंट को? सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दिया था एक्ट ने। एक्ट ने बोला कि मैं कब से कमेंस हो जाऊंगा, जिस दिन से मेरे को सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल गैजेट में डालेगा उस दिन से मैं कमेंस हो जाऊंगा। अब एक्ट पास तो हो गया है पर सेंट्रल गवर्नमेंट डाल नहीं रहा है ऑफिशियल गैजेट में, तो
That you'll need to be online.
ठीक है ओके। तो अगर वो डाल नहीं रहा है गैजेट में तो मैं क्या करूंगा? अगर वो डाल नहीं रहा है गैजेट में तो क्या करूंगा? क्या कोर्ट ऑर्डर पास कर सकता है कि ए सीजी इसको कल के कल डाल? नहीं सर, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है ना तो court can not issue a mandamus. Mandamus मतलब क्या? आप ऑर्डर नहीं इशू कर सकते कि ए सेंट्रल गवर्नमेंट तू इतने दिन के अंदर डाल। सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर है, उसकी जब मर्जी है वो डालेगा। पर हां, अगर एक्ट के पास होने के बीच में और ऑफिशियल गैजेट में डालने के बीच में बहुत गैप हो गया है, क्या कहा मैंने? अगर एक्ट के पास होने के और सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर पास करने के बीच में बहुत गैप हो गया है तो एक रिट पिटीशन फाइल करके कोर्ट पूछ सकता है कि भाई क्या हो गया, क्यों लेट हो रहा है, जरा बता दो क्यों लेट हो रहा है, रुके नहीं रुके, घर जाएं, क्या है बता दो तुम हमको, बस इतना पूछ सकते हो आप, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। सर रूल्स का इफेक्टिव डेट क्या होगा? रूल्स का इफेक्टिव डेट क्या होगा? रूल्स का इफेक्टिव डेट तब होगा जब वो ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश हो जाता है, जब वो गैजेट में नोटिफिकेशन के थ्रू पब्लिश हो जाता है, उस दिन से आपके रूल्स जो हैं वो एप्लीकेबल हो जाएंगे। सर सुनो, आपके law में ना फ्रैक्शन ऑफ डे का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। मतलब क्या, अगर कोई प्रो-, कोई अगर law है जो हमने कहा 1 जनवरी से अप्लाई होगा, तो ऐसा नहीं 1 जनवरी को दोपहर को 12 बजे से या दोपहर को 11 बजे से, ऐसा नहीं, 1 जनवरी को अप्लाई होगा मतलब क्या, 31 रात को 12 बजे से वो एप्लीकेबल हो जाएगा। आप समझो वो law का बर्थडे 1 जनवरी को है, तो कब विश करोगे? 31 रात को विश करोगे ना, उस दिन से एप्लीकेबल हो जाएगा। समझे? अरे समझा क्या? अरे हो क्या, जिंदा हो क्या?
अगर तुम चैट में हां कह रहे हो तो जिंदा हो तुम। सर सेक्शन 5 क्या था कि कमेंस कब होगा एक एक्ट। सेक्शन 5 क्या था? एक एक्ट कमेंस कब होगा? समझे? समझा कि नहीं समझा? ओके चलो गाइस आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सर रिपील का प्रोविजन क्या है? अब से हम रिपील का प्रोविजन शुरू करेंगे। बहुत आसान है, ज्यादा दिमाग में वो मत करना किचकिच, एकदम आसानी से समझ आ जाएगा। What is repeal? Repeal मतलब जान से मार देना। सर उसको तो मर्डर कहते हैं ना, वो इंसान का करो तो कहते हैं, law का करो तो उसको कहते हैं रिपील। ठीक है सर सुनो, कोई भी सेंट्रल legislation या रेगुलेशन, कोई भी सेंट्रल law है, कोई भी सेंट्रल law है, अगर वो किसी पुराने एक्ट को रिपील करता है, पुराने एक्ट को रिपील करता है, रिपील मतलब क्या सर? आप उसको ऐसे, it is complete obliteration as if it never existed. मतलब क्या, आप उसको इस तरीके से हटा रहे हो कि वो था ही नहीं कभी, इस तरीके से हटा रहे हो कि कभी था ही नहीं, तो उसको कहते हैं रिपील। अब सर रिपील जब करते हो ना तो उसका क्या इफेक्ट होता है? तो हमने बोला हमको नहीं पता क्या इफेक्ट होता है, लेकिन हमको ये पता है ये चार इफेक्ट तो नहीं होते हैं। हमने क्या किया, रिपील अगर तुम करो तो उससे क्या इफेक्ट होता है हमको नहीं पता, पर ये चार इफेक्ट तो नहीं होते हैं। कौन से चार इफेक्ट सर? सबसे पहला, सबसे पहला revival of any previous enactment, revival of any previous enactment. जैसे कि क्या सर, जैसे कि बताओ, जैसे कि बताओ, जैसे कि अगर आपको मैं बताऊं, अगर आपका कंपनीज एक्ट 1913 था, कंपनीज एक्ट 1913 ने रिपील कर दिया, 1956 आया, कंपनीज एक्ट 1913 था, उसके बाद 56 आया, 56 ने 1913 को रिपील कर दिया, मतलब हटा दिया, जड़ से उखाड़ दिया। अब सर 1956 को हटाने के लिए 2013 आया, 2013 ने 1956 को जड़ से उखाड़ दिया। ठीक है, तो मेरे को अब ये बात बताओ सर, 1913 को रिपील कौन कर रहा था? उसको रिपील कर रहा था 1956, पर अब आपने 1956 को ही रिपील कर दिया, अब आपने 1956 को ही रिपील कर दिया। सर 1913 को मार कौन रहा था? 56, पर 56 को ही मार दिया तो अब 1913 वापस जिंदा हो गया क्या? नहीं भाई, क्या ऐसा थोड़ी, यहाँ पे क्या मजाक चल रहा है क्या यहाँ पे? नहीं सर, रिवाइव नहीं होगा। पहला, अगर आप कोई एक्ट को रिपील कर रहे हो, it will not lead to revival of any previous enactment. उसके अलावा सेकंड, थर्ड और फोर्थ पॉइंट जो है, it will not affect some things. पहला, it will not affect your RPOL.
Your rights, privileges, obligations और लायबिलिटीज। अगर कोई पहले के एनैक्टमेंट में आपके राइट्स, ऑब्लिगेशंस, प्रिविलेजेस और लायबिलिटीज थे वो अफेक्ट नहीं होंगे। दूसरा, कोई आपका पेनल्टी, पनिशमेंट या फोरफीचर अफेक्ट नहीं होगा। क्या अफेक्ट नहीं होगा? मैंने कहा पेनल्टी, पनिशमेंट या फोरफीचर अफेक्ट नहीं होगा। तीसरा, आपका लिटिगेशन या इंक्वायरीज जो है वो अफेक्ट नहीं होंगे। मतलब सर आपको चार पॉइंट याद करने हैं। पहला पॉइंट ये है कि it will not revive any previous enactment. उसके अलावा तीन पॉइंट ये है, ये तीनों चीजें अफेक्ट नहीं होगी। क्या तीनों चीजें सर? सबसे पहला, आपके राइट्स, प्रिविलेजेस, ऑब्लिगेशंस और लायबिलिटीज जो आपको प्रीवियस एनैक्टमेंट से मिले थे वो रिवाइव, वो नहीं अफेक्ट होंगे। दूसरा, कोई भी पेनल्टी, पनिशमेंट या फोरफीचर की बात कर रही है वो अफेक्ट नहीं होंगे। तीसरा, लिटिगेशन जो होते हैं, इंक्वायरीज जो होते हैं, ये सारी चीजें भी अफेक्ट नहीं होंगे। क्यों अफेक्ट नहीं होंगे सर? क्योंकि ये सारी चीजें कंटिन्यू होना बहुत जरूरी है। तो किसी एक्ट को रिपील कर देने से ये सारी चीजें अफेक्ट नहीं होती। सर जैसे कि एग्जाम्पल दो, जैसे कि अगर मैं आपको राइट्स का एग्जाम्पल दूँ, अगर आपने कंपनीज एक्ट 1956 रिपील कर दिया तो उसमें जो सेक्शन 25 कंपनीज हुआ करते थे, सेक्शन 25 कंपनीज कौन से सर? वही जो आज हमारे कंपनीज एक्ट 2018 में, 2013 में सेक्शन 8 कंपनीज है, वो वहाँ पे सेक्शन 25 कंपनीज हुआ करते थे। तो सर 1956 में जो सेक्शन 25 कंपनीज थे, क्या वो, वो हट जाएँगे? क्या वो हट जाएँगे? नहीं सर, वो वैसे के वैसे रहेंगे, वो उनको सेम राइट्स मिलेंगे, सेम प्रिविलेजेस मिलेंगे, कोई टेंशन नहीं है। पेनल्टी की बात करें सर, अगर आपने किसी को फ्रॉड की पेनल्टी लगाई थी, फ्रॉड की पेनल्टी लगाई थी, आपने उसको जेल में भर दिया था, आपने उसको फाइन लगा दिया था, उसने पैसे भर दिए पचास हजार रुपए, अब जब आपका 1956 रिपील हो गया तो क्या आके पैसे वापस मांगेगा कि भाई वापस करो मेरे पैसे, तुम्हारा तो एक्ट ही चला गया? नहीं सर, आपको पेनल्टी लग गई, लग जाएगी, अब कंटिन्यू होगा। लिटिगेशन की बात करते हैं, लिटिगेशन जितने भी हैं आपके, जितने भी केसेस चल रहे हैं वो पुराने एक्ट के हिसाब से कंटिन्यू होंगे, उसमें कोई चीजें चेंज नहीं होगी। अब सर जब हम रिपील की बात करते हैं ना, आपको मैं दो प्रोविजन बता देना चाहता हूँ कि ये जो रिपील का प्रोविजन है ना, हम सिर्फ एक्ट और रेगुलेशन के लिए लगा रहे हैं, रूल्स के लिए ये प्रोविजन नहीं एप्लीकेबल होंगे, सिर्फ एक्ट और रेगुलेशन के लिए हम ये प्रोविजन लगा रहे हैं। रिपील का प्रोविजन जो है वो रूल्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है। अरे जोर से बोलो हाँ, ओके। अब सर एक केस, इंपॉर्टेंट केस लॉ जो मैं आपको याद करवाना चाहता हूँ, नवरंगपुरा गम धर्मदा मिलकत जी ट्रस्ट वर्सेस राम तुजी राम अजी। क्या सर? नवरंगपुरा गम धर्मदा मिलकत जी ट्रस्ट। सर याद होता है कर लो, नहीं होता है तो जान दो। क्यों सर? क्योंकि एग्जाम में एक बार आया, एक बार लिखना पड़ा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो एग्जाम में भी नहीं था, वो एमटीपी में था, अब एग्जाम का भरोसा नहीं है, पर अगर याद होता है तो याद कर लो। नवरंगपुरा गम धर्मदा मिलकत जी ट्रस्ट राम तुजी राम अजी, राम तुजी राम अजी, ठीक है। सुनो सर, ओके, ये केस लॉ में क्या डिसाइड हुआ था सर? ये केस लॉ में डिसाइड हुआ था कि रिपील और डिलीशन में फर्क है। ये केस लॉ में क्या डिसाइड हुआ था कि रिपील और डिलीशन में फर्क है। क्या फर्क है सर? रिपील मतलब क्या? रिपील मतलब you are basically complete obliteration of the act as if it never existed. ऐसे हटा रहे हो जिसे कभी एग्जिस्टेंस में ही नहीं था। पर अगर आप डिलीशन की बात करो तो deletion basically what does deletion mean, सुनना मेरी बात, डिलीशन मतलब आप उसको किसी एक डेट से एप्लीकेबल करवाना बंद कर दे रहे हो। You are stop making it not applicable from a particular date but it always existed.
ऐसा नहीं कि आप उसको जड़ से उखाड़ रहे हो, आप बोल रहे हो आज से ये डेट ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होगा, आप इसको डिलीट कर रहे हो, पर इसका मतलब ये नहीं कि एग्जिस्ट ही नहीं करता था। It is not complete wiping out, but on the contrary repeal मतलब क्या, complete wiping out as if it never existed, that is complete obliteration of the act as if it never existed. Sir ये जो कीवर्ड्स है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कीवर्ड्स ही आपको लिखने हैं, complete obliteration as if it never existed, और ये कीवर्ड्स ही अंडरलाइन करने हैं आपको, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएँगे और कुछ नहीं लिखना है, बीच का सारा फिलर्स है, ये कीवर्ड्स है, ठीक है। ओके नेक्स्ट सर, रिपील का एग्जाम्पल दो, जैसा मैंने तुमको एग्जाम्पल दिया था क्लास में कि जो तीन फार्मर्स के law थे वो कैसे बने, क्यों उसको गवर्नमेंट ने हटाया, कैसे रिपील हुआ, और रिपील होने के बाद रिवाइव भी हो सकता है क्या, वो सारी चीजें अपन ने पढ़ी थी। उसके बाद सर सेक्शन सिक्स ए कहता है repeal of act making textual amendment. Sir जाने दो सेक्शन सिक्स ए। Section seven very easy, revival. क्या कहते हैं रिवाइवल मतलब क्या? रिवाइवल मतलब क्या, आप क्या एक्ट को रिवाइव कर सकते हो? बिल्कुल रिवाइव कर सकते हो, लेकिन एक ही शर्त है, बस आप अपना पर्पस बता देना। Please state the purpose why you are reviving it, please state the purpose clearly, why are you reviving that particular act, ठीक है। Sir construction of reference to repealed enactment, इसका मतलब क्या है, सुनो एग्जाम्पल के फॉर्म में सुन लो। Section eight, construction of reference to repealed enactment. अगर एक एक्ट है, जैसे कि आपको पता है इनकम टैक्स एक्ट है, इनकम टैक्स एक्ट में एक सेक्शन है सेक्शन 115 जेबी। सेक्शन 115 जेबी एक सेक्शन है जिसमें आपको बुक प्रॉफिट चाहिए होता है। अब बुक प्रॉफिट जो है ना, वहाँ पे बुक प्रॉफिट का जो डेफिनेशन है उसमें लिखा है book profit as per companies act 1956। अरे पर 1956 तो रिपील हो गया ना भैया। अरे तो कोई बात नहीं, रिपील हो गया है ना, तो जो फिर भी डेफिनेशन था उसको यूज करो, वो जो डेफिनेशन था उसको यूज करो, कोई टेंशन नहीं है। और अगर वो 2000, 1956 का डेफिनेशन हट करके 2013 में आ गया है तो वो डेफिनेशन यूज कर लो, पर कंस्ट्रक्टिव कंस्ट्रक्शन जब आप करोगे, जब आप इंटरप्रिटेशन करोगे तो थोड़ा सही सही सोचना, इंसान से गलती हो जाती है। अगर इनकम टैक्स एक्ट में पुराना रेफरेंस दिया हुआ है तो कोई बात नहीं, आप वो बुक प्रॉफिट का भी डेफिनेशन ले सकते हो, या अगर नए एक्ट में बुक प्रॉफिट आ गया है तो उसका भी डेफिनेशन ले सकते हो। यह मत बोलना कि भाई 1956 रिपील हो गया तो वो है ही नहीं। तो क्या लिखा है sir, where this act or central act or regulation made after the commencement of this act repeals or re-enacts without, with or without modification any provision of former enactment, then references in any other enactment or in any instrument to the provisions so repealed shall, unless an intention appear, be construed as reference to the provisions reenacted. मतलब यही क्या कह रहा है सर, अगर आपने 1956 के बुक प्रॉफिट को रेफरेंस दिया है तो अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड हम ये मान लेंगे आपने 2013 के ही बुक प्रॉफिट को रेफरेंस दे दिया है, भले तुमने अलग से अमेंडमेंट नहीं किया हो। एक बार ये एग्जांपल पढ़ो सर, एग्जाम का क्वेश्चन है, एक बार ये एग्जांपल पढ़ो फटाफट, एग्जाम का क्वेश्चन है।
ओके सर, <clears throat> अभी commencement and termination of time देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। सुनो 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 सर, अगर कभी आपको टाइमलाइन कैलकुलेट करना है ना, तो अगर फ्रॉम वर्ड यूज किया है तो वो जो स्पेसिफिक डेट है उसको छोड़ देना, और अगर टू वर्ड यूज किया है तो वो स्पेसिफिक डेट को इंक्लूड कर लेना। क्या मतलब सर, जब भी आप कोई टाइम कैलकुलेट कर रहे हो तो जो शुरू वाला दिन है एकदम स्टार्ट वाला उसको इग्नोर कर देना, और जो लास्ट वाला दिन है उसको इंक्लूड कर लेना, तो आपका सफिशिएंट कंप्लायंस हो जाएगा law, law का। क्या मतलब सर, जैसे मैंने आपको क्लास में एग्जाम्पल दिया था, अगर, अगर एक कंपनी थर्टीएथ सितंबर को डिविडेंड डिक्लेयर करती है, अगर एक कंपनी थर्टीएथ सितंबर को डिविडेंड डिक्लेयर करती है तो डिविडेंड थर्टी डेज के अंदर पे करना होता है। तो डेट कब से शुरू होगा, वो थर्टी डेज शुरू होगा फर्स्ट अक्टूबर से, मतलब थर्टीएथ सितंबर को इंक्लूड मत करना, फर्स्ट अक्टूबर से आप थर्टी डेज गिनोगे थर्टीएथ अक्टूबर तक आप जो इस पीरियड में डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। अब आपको पता है अगर इस पीरियड में डिविडेंड नहीं डिस्ट्रीब्यूट किया तो आपको, आपको पैसे सात दिन के अंदर अनपेड डिविडेंड अकाउंट में ट्रांसफर करने होते हैं। तो सर जब आपके सात दिन कब से शुरू होंगे, ये आपका लास्ट डेट था तो इसको छोड़ दो, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से आप गिनना शुरू करोगे और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से सिक्स्थ नवंबर आपका लास्ट डेट होगा। इतने समय के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, you will have to transfer this to unpaid dividend account sixth November के लास्ट तक, डे एंड तक आप ट्रांसफर कर सकते हो। नहीं किया तो फिर कंप्लाई-, फिर ब्रीच हो जाएगा। मतलब क्या सर, जो पहला वाला दिन है, जो पहला वाला दिन, जैसे कि यहां पे पहला वाला दिन क्या है थर्टीएथ सितंबर, उसको इग्नोर कर देना, और जो लास्ट वाला दिन है टू वाला डेट उसको इंक्लूड कर लेना। क्या आपको मेरी बात समझ आई? हाँ सर आपको मेरी बात समझ आई। Computation of time, computation of time very important provision, मेरी बात सुनना। If there is a timeline which within which a document has to be submitted in a court और ऑफिस, अगर आपको कोई भी legislature या रेगुलेशन के हिसाब से कोई भी एक्ट करना है किसी कोर्ट या ऑफिस में जाकर के किसी दिन के अंदर, और जो लास्ट डेट था या जिस दिन आप गए उस दिन अगर वो कोर्ट या ऑफिस बंद था, सर जैसे कि आपको अपील फाइल करना होता है, आपको अपील फाइल करना होता है मान लो 45 डेज के अंदर, अब आपने एकदम लास्ट डेट तक आलस किया, फोर्टी फिफ्थ डे पे आप अपील फाइल करने गए और उस दिन कोर्ट बंद निकला, या आपको कोई डॉक्यूमेंट जमा करना था किसी ऑफिस में और वो ऑफिस लास्ट डे पे गए और वो ऑफिस बंद निकला, तो क्या आपका ब्रीच हो जाएगा? नहीं सर, अगर वो ऑफिस बंद निकला ना तो उसके बाद जब भी वो कोर्ट या ऑफिस खुलता है उस दिन अगर वो काम तुम कर दोगे तो ये मान लिया जाएगा तुमने लास्ट डेट पे कर दिया है। नहीं समझे सर? सर अगर आपको कोई कोर्ट में जाके अपील फाइल करनी थी, लास्ट डेट था thirty first October, thirty first October last date था, आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को कोर्ट में गए, कोर्ट था बंद, तो आप उसके बाद जब भी कोर्ट खुलेगा ना, जब भी कोर्ट खुलेगा उस दिन जाकर के अगर जमा कर दोगे अपील तो यह मान लिया जाएगा आपने थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को ही अपील फाइल किया है। पर सर यहां पे एक चीज ध्यान रखना, यहां पे पब्लिक हॉलिडे, नेशनल हॉलिडे ऐसा कुछ नहीं लिखा है। अगर कोर्ट मन मर्जी बंद है, कोर्ट कोविड के वजह से बंद है, कोर्ट ऐसे ही बंद है, तो वो बंद है तो बंद है, अगला जब भी खुलेगा तब तुम फाइल कर देना, काम हो जाएगा। अगर कोर्ट मान लो सर दस दिन के लिए बंद है तो दस दिन बाद फाइल कर देना। Saturday, Sunday, public holiday, national holiday, इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर बंद है तो जब चालू होएगा फाइल कर देना, ये मान लिया जाएगा लास्ट डेट पे फाइलिंग हो गई है। तो क्या लिखा है sir, where any act is directed to be done in any court और office on a certain day, and it is closed on that day, then it will be considered as done if it is done on the next day afterwards on which the court is or office is open. जब भी उसके बाद कोर्ट या ऑफिस खुलेगा उस दिन अगर कर लिया तो इसको कर लिया है मान लिया जाएगा। अब सर मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंस, अगर एक पॉइंट ए से पॉइंट बी जा रहे हो तो डिस्टेंस जो है वो मेजर करोगे स्ट्रेट लाइन में ऑन अ हॉरिजॉन्टल प्लेन। मतलब क्या, वो स्कूल में आप करते थे ना जियोग्राफी में ऐसा धागा लेकर के, वैसा on a straight line on a horizontal plane आप डिस्टेंस कैलकुलेट करोगे, आप उसको पानी से, फ्लाइट से, रोड से रास्ता नहीं नापोगे, मतलब बेसिकली एरियल डिस्टेंस हो गया एक तरह से, ठीक है। देख रहे हो पीएचडी कर रहे हैं हम law में, देख रहे हो तुम एलएलबी की डिग्री मिलेगी इसके साथ। Sir duty to be taken pro rata in any enactment, ओ हो हो हो, पर ये, ये, ये law पढ़ के लगा ओहो अच्छा हुआ बता दिया, हमें तो पता ही नहीं था, अच्छा हुआ बता दिया, हमें तो पता ही नहीं था। ये तो वही बात हो गई कि सर अगर आपने एक दुकान में गए और आपने देखा एक किलो चावल सौ रुपया, तो आपने बोला भैया दो किलो कितने में लगाओगे? अरे दो सौ में लगाएगा ना, तुमको डिस्काउंट मांगना है तो अलग से मांगो, पर वो दो सौ में लगाएगा ना, एक किलो का सौ तो दो किलो का दो सौ। तो law यहाँ पे क्या लिखता है, सेक्शन ट्वेल्व लिखता है कि आप कोई भी चीज अगर आपको दिया हुआ है मेजरमेंट या कोई कस्टम ड्यूटी या एक्साइज ड्यूटी लेविएबल दिया गया है तो उसको प्रोपोर्शनेटली करना, उसको प्रोपोर्शनेटली कैलकुलेट करना। जैसे कि सर इन्होंने एग्जाम्पल दे रखा था, अगर शेयर होल्डर्स को डिविडेंड डिक्लेयर हुआ, कितने डिविडेंड डिक्लेयर हुए सर? दो सौ रुपए का डिविडेंड डिक्लेयर हुआ सारे शेयर होल्डर को, तो वो दो सौ रुपए का डिविडेंड कैसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे आप? तो अरे शेयर होल्डिंग के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करोगे, किसी का फिफ्टी परसेंट शेयर होल्डिंग है, किसी का ट्वेंटी फाइव परसेंट, किसी का फिफ्टीन परसेंट, किसी का टेन परसेंट, तो उसी रेशियो में वो डिविडेंड को जो है वो डिक्लेयर कर दोगे। ओहो, मैथ्स में रेशियो कम पड़ा था हमने फाउंडेशन में, इन्होंने बोला यहां भी पढ़ा देते हैं थोड़ा सा। सुनो sir, next section thirteen very important, gender, he include she. जहां पे हम मैस्कुलिन जेंडर यूज कर रहे हैं तो भैया हमको माफ कर देना, वहां पे हमारा मतलब ये है कि फीमेल्स भी उसमें इंक्लूड होंगे, टेंशन मत लो। तो ही विल इंक्लूड शी और singular can mean plural and vice versa, plural में सिंगुलर भी आ सकता है। वाह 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 वाह। पर सर इसके कुछ एक्सेप्शंस है, ही विल इंक्लूड शी, पर अगर law ने क्लियरली ही लिखा है, if law didn't want to include she then he will not include she, he will include she unless law wanted he to include he and not she. Sir आप कंफ्यूज कर रहे हो, सुनो सर, अगर law में लिखा है कि आप ही वर्ड यूज किया तो ही मतलब शी इंक्लूड हो जाएगा, पर अगर law ने क्लियरली कहीं पे मेल डिसेंडेंट लिखा है, मेल डिसेंडेंट लिखा है, सर जायदाद जो है वो मेल डिसेंडेंट को मिलेगी, अगर ऐसा law में लिखा है तो मेल डिसेंडेंट का मतलब फीमेल डिसेंडेंट नहीं आएगी उसमें, सर मेल डिसेंडेंट ही आएगा। क्यों स्पेसिफिकली लिखा है? जैसे गाय ने, अगर, अगर law ने स्पेसिफिकली लिखा है द वर्ड बुलक, बैल, तो उस केस में गाय, गाय को, काउ को मत इंक्लूड करना, क्यों? क्योंकि क्लियरली बुलक लिखा है, राइट। तो इस तरह की चीजें हैं सर। अब सर आपने कहा सिंगुलर इंक्लूड्स प्लूरल, ठीक है, तो अगर मैंने कहा कि you will check the profit of previous financial year, तो क्या फाइनेंशियल ईयर तो सिंगुलर है, तो क्या मैं उसको प्लूरल मार के अगले तीन चार साल का फाइनेंशियल, पिछले तीन चार साल का फाइनेंशियल ईयर चेक कर लूं? नहीं सर, आप क्लियरली यहां पे फाइनेंशियल ईयर के केस में singular will not include plural, तो थोड़ा दिमाग लगा के इंटरप्रिटेशन करना, पर जहां तुमको समझ आए, जैसे कि सर एग्जाम में क्वेश्चन आता है एक ही क्वेश्चन आता है सर, एक सेक्शन 203 है जो आप CA Final में पढ़ते हो, वो 203 में लिखा है आप होल्डिंग कंपनी के अलावा कहीं भी और होल टाइम की मैनेजरियल पर्सन नहीं बन सकते एक्सेप्ट फॉर योर सब्सिडरी। वहाँ पे उन्होंने सब्सिडरी लिखा है, वाई लिखा है, सिंगुलर लिखा है। अब सर law में क्वेश्चन आता है तो क्या आप एक ही सब्सिडरी में बन सकते हो कि तीन चार में भी बन सकते हो? तो द आंसर इज तीन चार में भी बन सकते हो। क्यों? क्योंकि भले तुमने वर्ड सब्सिडरी लिखा है लेकिन उसका इंटरप्रिटेशन सब्सिडियरीज था। ये क्वेश्चन आपको मेरे क्वेश्चन बैंक में मिलेगा, चाहिए तो जाकर के अभी कर लो, पर उससे आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है सर। अब सर फंक्शनरीज में मैं आपको ये सारे बच्चे बच्चे नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको बड़ी बड़ी बातें, बातें बता रहा हूँ, जैसे कि सुनना, अगर किसी को आप पावर टू अपॉइंटमेंट दे रहे हो फंक्शनरीज में, अगर आप किसी को, सबसे पहले तो सुनो, सबसे पहले अगर आप किसी को पावर टू अपॉइंटमेंट दे रहे हो, मतलब आपने कहा कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट तू ना ये आईपीएफ अथॉरिटी में, आईपीएफ अथॉरिटी में जो चेयरमैन है उसको तू बैठा देना, you appoint a person there. तो in that case the central government can either appoint a specific person और can appoint an office also. या तो वो किसी, उसने बोला मिस्टर आनंद आप जाके बैठ जाओ, ये पर्सन हो गया, या फिर उसने कहा कि जो सेक्रेटरी एमसीए है ना वो वहाँ पे बैठेगा, मतलब सेक्रेटरी एमसीए की कुर्सी में जो भी बैठा है वो यहाँ पे बैठेगा। इसको कहते हैं सर एक्स ऑफिशियो, इसको कहते हैं एक्स ऑफिशियो मेंबर। मतलब ये जो चेयरमैन है ये एक्स ऑफिशियो मेंबर है। एक्स ऑफिशियो मेंबर क्या, तुम किसी और ऑफिस में बैठे हो इसलिए तुमको ये ऑफिस में बैठने मिल रहा है, जैसे ही तुम्हारी वो ऑफिस खाली होगी ये ऑफिस भी तुम्हारी खाली हो जाएगी। ठीक है सर, सर ठीक है क्या? यस। तो एक्स ऑफिशियल अपॉइंटमेंट हो गया, इंडिविजुअल हो गया। अब सर जब आप किसी को पावर टू अपॉइंट देते हो ना, तो उसके पास पावर टू सस्पेंड और टर्मिनेट भी होता है। अगर आप किसी को पावर टू अपॉइंट दे रहे हो तो उसके पास पावर टू सस्पेंड और टर्मिनेट भी होता है by default unless otherwise specified. इस पूरे law में हर जगह अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड लिख देना भाई, क्योंकि कहीं और law ने कुछ अलग से बोल दिया तो हम उसको ओवरराइड नहीं कर सकते। उसके बाद सर पावर टू अपॉइंट, यही मैंने कहा, power to appoint includes power to suspend और डिसमिस। ठीक है। उसके बाद सर ओके सर, उसके बाद आ जाओ सेक्शन 20 पे। सेक्शन 20 में एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, मेरे को एक बात बताओ, अगर कंपनीज एक्ट ने बोला था, कंपनीज एक्ट ने पावर दिया था सेंट्रल गवर्नमेंट को रूल बनाने का, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रूल बनाया, रूल में उन्होंने एक वर्ड यूज किया बॉडी कॉर्पोरेट। अब वो बॉडी कॉर्पोरेट जो वर्ड यूज किया उसका डेफिनेशन उन्होंने रूल्स में लिखा नहीं, तो बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन कहाँ ढूँढने जाओगे तुम? General Clause Act में क्या? अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को कंपनीज एक्ट ने पावर दिया कि सेंट्रल गवर्नमेंट तू रूल्स बना ले, रूल्स में उन्होंने वर्ड यूज किया बॉडी कॉर्पोरेट, बॉडी कॉर्पोरेट को उन्होंने डिफाइन नहीं किया, तो उस बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन ढूँढने कहाँ जाओगे? अरे वो रूल तो एक्ट का बच्चा है ना, तो एक्ट में लिखा हुआ है ना डेफिनेशन, तो तुम एक्ट में जाके पढ़ोगे ना, तो ऑब्वियसली आप कंपनीज एक्ट में जाओगे, वो लिखा है इन्होंने। तो आपको लगा अच्छा किया, हाँ बता दिया, अच्छा हम तो नहीं तो दर बदर भटक जाते कि कहाँ बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन ढूंढे। अरे जिस एक्ट का रूल है उसी एक्ट के पास जाओगे ना, इसीलिए सर law का नाम है General Clause Act.
अब सर आप अगर किसी को पावर दे रहे हो to issue notification, schemes, orders, आप अगर किसी सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे रहे हो टू इशू स्कीम्स, नोटिफिकेशन और ऑर्डर, तो उसको जब इशू करने का पावर दे रहे हो ना, तो अमेंड करने का, वेरी करने का, रिसाइंड करने का, सारी चीजें करने का पावर आ जाता है। क्या काम है ना, अगर आप किसी अथॉरिटी को पावर दे रहे हो टू इशू, तो उसके पास power to vary, power to amend, power to rescind, सारी चीजें आ जाती है। वाह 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 वाहियात। सर नेक्स्ट, सर ये सारी कहानी अगर तेरा आपको एग्जाम के पहले भी सुनना है, आप कुछ नहीं कर सकते, आपको सिर्फ ये चीजें एग्जाम में आती नहीं है, बट अपने को कॉन्सेप्ट बस पता, पता होना चाहिए। We should know what is written, that's all we understand. अगर एग्जाम में आएगा तो अपन संभाल लेंगे, वैसे आने की संभावना काफी कम है। बट सर नेक्स्ट वाला प्रोविजन सुनो। सर अगर कोई रूल्स बन भी गया है और अगर रूल्स नोटिफाई भी हो गया है, पर अगर एक्ट अभी तक उस प्रोविजन को नोटिफाई नहीं करा है तो रूल्स एप्लीकेबल नहीं होंगे। हाँ, अरे सुनो, आपने एक्ट बनाया, एक्ट में आपने सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट तो रूल्स बना लेना। एक्ट अभी तक कमेंस नहीं हुआ है, एक्ट अभी तक कमेंस नहीं हुआ है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रूल बना के ऑफिशियल गैजेट में डाल दिया। एक्ट अभी तक कमेंस नहीं हुआ है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रूल्स बना के ऑफिशियल गैजेट में डाल दिया, तो क्या रूल्स एप्लीकेबल हो जाएगा? क्या रूल्स एप्लीकेबल हो जाएगा? law कहता है कि तुम रूल्स बना के डाल सकते हो, पर एप्लीकेबल तब तक नहीं होगा जब तक आपका एक्ट कमेंस नहीं हो जाता। जब तक आपका एक्ट कमेंस नहीं हो जाता तब तक जो रूल्स है वो एप्लीकेबल नहीं होंगे। ऑब्वियस सी बात है ना सर, वो रूल्स हो, वो बाईलॉज हो, वो कुछ भी हो, जो एक्ट है जब तक वो फोर्स में नहीं आता तब तक तुम्हारे रूल्स फोर्स में कहां से आएंगे। तो सर क्या लिखा है, whereby any central act or regulation or on the passing thereof a power is conferred to make rules or to issue order thereunder, then that power may be exercised at any time after passing of the act. जब आपका एक्ट पास हो गया उसके बाद आप कभी भी रूल्स बना सकते हो, but such rules shall not take effect till commencement of the act. आप बना लो, पर जब तक आपका एक्ट नहीं आता तब तक वो एप्लीकेबल नहीं होगा। नीचे मैंने एग्जांपल दे रखा है, आपको अगर याद होगा तो एनसीएलटी का, एनसीएलटी के रूल्स 2014 में बन गए थे, पर एनसीएलटी का law एप्लीकेबल हुआ 2016 में। तो जब 2016 में law एप्लीकेबल हुआ, जब 2016 में law एप्लीकेबल हुआ तो रूल्स भी 2016 से ही अप्लाई होगी, भले ही आपने बना लियो, भले ही आपने बना लिया हो। अब सर सेक्शन 23 इंपॉर्टेंट क्या है सर? सेक्शन 23 इंपॉर्टेंट, वही गेम जो अपने आईसीआई ने अभी खेला। आईसीआई ने कोर्स को अमेंड करने की बात की, तो कोर्स को अमेंड करने के लिए आईसीआई ने क्या किया, सबसे पहले एक रिवाइज ड्राफ्ट बनाया। वो रिवाइज ड्राफ्ट को जो है वो पब्लिक कमेंट के लिए उन्होंने ऑफिशियल गैजेट में अपलोड किया। आप ऑफिशियल गैजेट जाओगे तो वहां पे उन्होंने अपलोड किया, बोले 30 दिन के अंदर every person who is likely to be affected, every person who is likely to be affected will have to give their objection और सजेशन। आपका ऑब्जेक्शन या सजेशन है कुछ भी, तो 30 दिन के अंदर आप लोग अपना कमेंट्स दो। आपके जब कमेंट्स आ जाएंगे तो उसको हम कंसिडर करेंगे, और कंसिडर करने के बाद जो भी चेंजेस अगर हमको लगता है करने नहीं करने, वो करके हम एक्ट को पब्लिश कर देंगे। तो सर ये है पब्लिश करने के पहले previous publication, previous publication for comments. आप अगर कोई भी एक्ट पब्लिश कर रहे हो तो उसके पहले का प्रीवियस पब्लिकेशन है ये, किनके कमेंट्स के लिए, for person who are likely to be affected. तो सर चार स्टेप है, देखो चार स्टेप है, इनको याद करने हैं। सबसे पहले क्या, आप पब्लिश करोगे एक ड्राफ्ट, जो भी आप रूल law एक्ट बनाना चाहते हो उसको पब्लिक पब्लिश करोगे एक draft for the comments of person who are likely to be affected. उसके बाद आप एक ड्राफ्ट नोटिस भेजोगे कि भैया जिनको जिनको कंसर्न है वो स्पेसिफाइड टाइम लिमिट के अंदर हमको क्या बता दे, वो हमको अपना कमेंट्स बता दे। अब जो कमेंट्स और ऑब्जेक्शंस आएँगे, सजेशंस आएँगे, उनको कंसिडर करोगे और उसके बाद पब्लिकेशन करोगे फाइनली ऑफिशियल गैजेट में। और जब पब्लिकेशन करोगे तब ये जो प्रोविजन है ये एप्लीकेबल हो जाएँगे। सर जब आप ऑफिशियल गैजेट में कोई चीज पब्लिश करते हो ना, तो इसका मतलब क्या माना जाता है? इसका मतलब यह माना जाता है कि वो कंक्लूसिव प्रूफ है कि ऊपर के सारे कंप्लायंस आपने कर लिए। अगर आपने फाइनली कोई प्रोविजन, कोई law ले जाकर के ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश कर दिया, इसका मतलब ये कि जो ऊपर की चीजें करनी थी आपने कर ली, ऐसी मान लिया जाएगा, कंक्लूसिव प्रूफ है। मतलब सर ये एक प्रेजम्पशन है। प्रेजम्पशन क्या कि जब ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश हो जाता है हम ये मान लेते हैं कि ऊपर की सारी चीजें हो गई है। समझे क्या? अरे बोलो बोलो, कुछ तो बोलो, मुँह तो खोलो। खो गए हम कहां। सुनो, आ जाओ सर। अब मैं आपको एक छोटा सा पॉइंट बताना चाहता हूं, छोटा सा, छोटा सा। सर अगर आईसीएआई ने पब्लिकेशन डाला था ऑफिशियल गैजेट में हमारे कमेंट्स के लिए, हमारे कमेंट्स के बाद वो जब चेंजेस कर रहे हैं तो चेंजेस करने के बाद क्या उनको वापस पब्लिश करना जरूरी है कि चेंजेस करने के बाद वो खुद से डाल सकते हैं? चेंजेस करने के बाद वो फाइनल पब्लिश कर दें कि उनको वापस से पब्लिक कमेंट के लिए डालना पड़ेगा? तो सर जब उन्होंने चेंजेस कर लिए ना, जब उन्होंने चेंजेस कर लिए तो डिपेंड करता है कितने चेंजेस किए। क्या वो चेंजेस एंसिलियरी थे, इंसिडेंटल थे, जरूरी थे, नॉर्मल थे? क्या नॉर्मल चेंजेस थे? अगर नॉर्मल चेंजेस थे तो तुमको वापस पब्लिक कमेंट नहीं चाहिए, तुम आगे बढ़ के पब्लिश कर दो। पर हां, अगर तुमने बड़ा कोई चेंज कर दिया, कोई फॉरेन चेंज कर दिया, फॉरेन मतलब क्या, जो चेंज का डिस्कशन हो रहा था उससे अलग ही कुछ चेंज कर दिया। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल जो मैंने तुमको क्लास में एग्जाम्पल दिया था कि अगर law की बात करें तो उन्होंने बोला कंपनीज एक्ट जो है वो law हम CA Final से उठा करके ca inter में लाएँगे, ठीक है, उतना ही कहा था उन्होंने। अब उन्होंने कमेंट तो उतना ही मंगवाया था, पर जब चेंज कर रहे थे तो एक्ट के साथ वो रूल्स भी ले आए। अरे तो रूल्स तो लाएँगे ही ना भाई, रूल्स तो लाएँगे ही ना, वो तो एंसिलरी चेंज है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, उसके लिए वापस पब्लिक कमेंट लेने की जरूरत नहीं है। पर हां, अगर तुमने बोला था डायरेक्ट टैक्स जो है उसमें कोई चेंज नहीं होगा और अचानक से बैठे बैठे बोल रहे हो डायरेक्ट टैक्स को हम ओपन बुक करेंगे, तो भाई ये बहुत बड़ा चेंज है, तो तुमको पब्लिक कमेंट्स के लिए ओपन करना पड़ेगा। तो सर यही वाला पैराग्राफ है यहां पे कि अगर आप जो थोड़े मोड़े, अगर आप सूटेबल चेंजेस कर रहे हो तो उसके लिए आपको वापस से पब्लिश नहीं करना पड़ेगा पब्लिक कमेंट्स के लिए, बट अदरवाइज करना पड़ेगा। Sir next, continuation of order issued under enactment repealed और रिपील्ड एंड रीएनैक्टेड। सर बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। सर अगर आपका एक एक्ट रिपील हुआ और उसके बदले में दूसरा एक्ट रीएनैक्ट हुआ, मतलब कंपनीज एक्ट 1956 रिपील हुआ और कंपनीज एक्ट 2013 बना, तो इन that case अगर दोनों के बीच में बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट चेंजेस नहीं है ना, दोनों के बीच में बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है ना, तो बिना इंटरप्शन के, बिना इंटरप्शन के चीजें कंटिन्यू होगी। मतलब एक एक्ट को रिपील करना और दूसरे एक्ट को इनैक्ट करना विल न्यूट्रलाइज देमसेल्व्स।
मैं क्या करूँ? ये देखो ना, ये देखो, इन्होंने फिजिक्स भी जोड़ दिया इसमें, केमिस्ट्री भी जोड़ दिया। बोले एक एक्ट को रिपील करना और दूसरा एक्ट को री एनैक्ट करना विल न्यूट्रलाइज देमसेल्व्स, ऐसा माना जाएगा कि वही एक्ट कंटिन्यू हो रहा है बट फ्रेश फॉर्म में। कब माना जाएगा? अगर आपके टर्म्स, टर्म्स जो है ना वो लगभग सब्सटैंशियली सेम है। पर अगर आपके टर्म्स, टर्म, टर्म्स क्या होता है, पर अगर आपके टर्म्स जो है, पर आपके टर्म्स जो है वो अगर चेंज हो गए हैं, आपके टर्म्स जो है वो अगर चेंज हो गए हैं, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में समवॉट डिफरेंट टर्म्स अगर हैं तो जहाँ जहाँ पे डिफरेंसेस है ना वहाँ पे ये माना जाएगा पुराना वाला एक्ट रिपील हो गया है और नया वाला एक्ट एग्जिस्टेंस में आ गया है। पुराना वाला एक्ट रिपील हो गया है और नया वाला एक्ट एग्जिस्टेंस में आ गया है। सर इससे ज्यादा अब घुसने का मतलब नहीं है रिवीजन में। सर माइंस एक्ट 1923 था पहले, उसके बाद माइंस एक्ट 1952 आया। तो जो रूल्स माइंस एक्ट 1923 में बना था उसको ये माना जाएगा, उसको ये माना जाएगा कि वो 1952 के लिए भी एप्लीकेबल है। जो रूल्स 1923 के लिए बना था वो ही रूल्स, वही rules, same rules are applicable for, same rules are applicable for 1952 also, ऐसा माना जाएगा। Okay okay sir, next section 25 recovery of fines. अगर आप कहीं फाइन लगा रहे हो किसी भी एक्ट में तो उसकी रिकवरी कैसे होगी सर? दो तरीके से होगी, इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 63 से 70 और, और दूसरा आपके कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर में जो फाइन्स के रिकवरी रिलेटेड लॉ है, इन दोनों के हिसाब से आपकी रिकवरी होगी अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड। कौन से दो तरीके से रिकवरी होगी बोलो? इंडियन पीनल कोड के हिसाब से सेक्शन 63 टू 70 और दूसरा कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के हिसाब से। उसके बाद सर मैंने कहा provision as to offence punishable under two और मोर एनैक्टमेंट्स। अगर कोई ऐसा, कोई ऐसा ऑफेंस किया आपने जो दो एक्ट में ऑफेंस पनिशेबल है तो क्या होगा सुनना, जो आपका प्रोसिक्यूशन है, जो आपका मुकदमा है वो दोनों एक्ट में चल सकता है, पर आप पनिशेबल सिर्फ एक ही एक्ट में होगे, दोनों एक्ट में पनिशेबल नहीं हो सकते for the same offence. Sir अगर ऑफेंस डिस्टिंक्ट है, दो अलग-अलग ऑफेंस है, आपने एक मर्डर किया और एक रेप किया, मतलब आपने नहीं, मतलब किसी बंदे ने मर्डर किया और रेप किया, तो मर्डर के लिए अलग ऑफेंस है, रेप के लिए अलग ऑफेंस है, उसको एक ऑफेंस नहीं बोलोगे। भले उसने रेप करके मर्डर किया एक ही जने का, तो वो एक ऑफेंस नहीं बोल सकते उसको, दो अलग-अलग ऑफेंस है, उसके लिए दोनों के लिए अलग-अलग पेनल्टी लगेगी, उसको दोनों के लिए अलग-अलग जेल होगा। पर अगर, पर अगर कोई ऑफेंस है, जैसे कि आपने फ्रॉड किया, फ्रॉड करने की वजह से आपको दो, आपको मान लो एक कंपनीज एक्ट में भी पेनल्टी लग रही है और इंडियन पीनल कोड में भी पेनल्टी लग रही है, तो उस केस में मुकदमा जो है दोनों केस में चल, दोनों कोर्ट में चलेगा, प्रोसीडिंग्स जो है वो दोनों कोर्ट में चल सकती है, दो अलग-अलग लॉ में चल सकती है, पर अल्टीमेट जो पनिशमेंट मिलेगा आपको वो एक ही लॉ में मिलेगा, वो एक ही एक्ट में मिलेगा। Where any act constitutes an offence under two और मोर एनैक्टमेंट, कोई हरकत आपकी दो एक्ट में आपको ऑफेंस बनाती है, दो लॉ में आपको ऑफेंस बनाती है वो हरकत आपकी, the offender shall be liable to be prosecuted and punishable under either any of those enactment but shall not be punished twice for the same offence. दो बार तुमको सजा नहीं दी जाएगी, ठीक है सर।
Last last sir, meaning of service by post. अगर कहीं भी law में आपको लिखा है कि आपको पोस्ट से सर्विस करना है तो when will be the service by post be deemed to be effected? कब आपने पोस्ट से सर्विस कर दिया यह मान लिया जाएगा? अगर चार चीजें होती है। पहला, अगर आप उसको प्रॉपरली एड्रेस करते हैं, दूसरा प्रीपे करते हैं, तीसरा पोस्ट करते हैं रजिस्टर्ड पोस्ट से। पहला आपने एड्रेस किया, दूसरा प्रीपे किया, तीसरा पोस्ट किया रजिस्टर्ड पोस्ट से, एंड उसके बाद एक लेटर, एक लेटर भेजा और वो लेटर नहीं, उसके बाद नहीं, actually a letter containing the document to have been effected at the time at which the letter would be delivered in the ordinary course of post. तो सर वो जो लेटर है आपने उसको एड्रेस डाला, प्रीपे किया, पोस्ट किया और वो डिलीवर हो गया, तो ये मान लिया जाएगा इफेक्ट हो गया। वाह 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 सर। सर्विस बाय पोस्ट का मतलब क्या है? सुनो, मैंने क्या कहा, चार कंडीशन मीट होने चाहिए। सबसे पहला, आपने प्रॉपरली एड्रेस किया, आपने प्रीपे किया, आपने पोस्ट किया उसको, और उसके बाद वो एक्चुअल में डिलीवर हो गया, तो तब उसको मान लिया जाएगा सर्विस बाय पोस्ट हो गया। तो सर ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आज से कम से कम पांच से सात बार वापस गुड फेथ जितना इंपॉर्टेंट है, बहुत बार बार आया है और आप यहां तक रिविजन करते नहीं हो। तो मेरी बात सुनना, क्या कहा मैंने, क्या कहा मैंने, what did I say, when will the When will the post be said to be effected? When will the service post, service by post be said to be effected? When you are addressing, when you are prepaying and you are posting it by registered post and it is actually delivered in the ordinary course of post. Okay, but sir अगर law में कहीं लिखा है रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से भेजना है, रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू मतलब क्या, पोस्ट से जाएगा पर उसके आगे एक और स्टेप आएगा कि जब डिलीवर हो जाएगा ना तो सामने वाला एक डॉक्यूमेंट साइन करेगा और वो डॉक्यूमेंट मेरे पास आएगा विच इज अ कंफर्मेशन कि हाँ भैया डिलीवर हो गया। तो अगर रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से भेजने के लिए लिखा गया है अगर law में, और अगर आप रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज रहे हो तो क्या वो कंप्लायंस माना जाएगा? नहीं सर, आरपी से बड़ा है आरपीएडी, आरपी से ज्यादा स्ट्रिक्ट है आरपीएडी, आरपी से ज्यादा स्ट्रिक्ट है, रजिस्टर्ड पोस्ट से ज्यादा स्ट्रिक्ट है। मतलब अगर रजिस्टर्ड पोस्ट के सौ रुपए लगते हैं तो रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू के शायद डेढ़ सौ रुपए लगेंगे। तो अगर इस तरह की चीजें हैं तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से भेज रहे हैं तो उसी से भेजो, पोस्ट से अगर भेजोगे तो उसको टेनेबल नहीं माना जाएगा। सर अगर आपने सर्विस बाय पोस्ट किया और सामने वाले ने उसमें लिख दिया आई डोंट एक्सेप्ट दिस और वापस भिजवा दिया, तो क्या डिलीवरी माना जाएगा? अरे भाई उसने उसमें एंडोर्स कर दिया ना, इसका मतलब डिलीवर हो गया। उसने एक्सेप्ट नहीं किया, कोई ऑफर नहीं दे रहा हूं जो एक्सेप्ट करना है, मेरे को कोई टर्मिनेशन नोटिस देना था, मैंने अगर पोस्ट से भिजवाया तो उसके हाथ में जब चला गया ना वो डिलीवर हो गया मान लिया जाएगा। भले वो उसमें आई डोंट एक्सेप्ट कोई भी चीज एंडोर्स करके दे रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता है, it doesn't matter at all. Endorsement in fact is a proof की डिलीवर हो गया। उसने अगर उसमें एंडोर्स कर दिया ना मैंने नहीं लिया, मैं नहीं एक्सेप्ट करूंगा, तो वो डिलीवरी का प्रूफ हो गया। ठीक है, तो that is how service by post gets affected और उसके आगे के सेक्शंस रेलेवेंट नहीं है। And that's a very very comprehensive revision in 55 minutes of the whole chapter. I hope you enjoyed this thoroughly. We could have gotten into more details, but this is after all a revision video. I hope you enjoyed it thoroughly. I hope you learned a lot. And I hope you will give this video a like.
क्यों सर? क्योंकि मैंने हमेशा आपसे एक ही चीज बोली है, your appreciation is my motivation. तुम जितनी चीजें बताओगे, जितना फीडबैक दोगे, उतना तुम भी और हम भी आगे जाएँगे। ठीक है, I hope you enjoyed the session. I hope it was helpful. I hope you were able to revise it thoroughly. I'll see you in the next video. Until then, guys, until then, until then, bye-bye. See you. Take care. And do not forget to hit the like button. तुम्हें कसम है तुम्हारे उनकी। हाँ, सर आधे लोग तो सिंगल है, लाइक वैसे ही कम हो जाना है। हाँ, ओके गाइस, चलो I'll see you in the next video. Until then, bye bye.
तो नहीं सब्सक्राइब करना।